Hello everyone, welcome to channel Being Doctor Official. I hope आप सब बढ़िया होंगे। सो गाइस, NEET 2021 एस्पायरेंट्स के लिए गुड न्यूज़ है। आप सभी का जो वेट था काफ़ी समय से, काफ़ी सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे कि सर रिफंड कब आएगा हमारी काउंसलिंग का। तो जिन भी स्टूडेंट ने NEET 21 की काउंसलिंग कराई थी MCC की, ठीक है, MBBS BDS के लिए ऑल इंडिया वाली, तो उन सभी को बता दूंगा इस आप सभी का रिफंड का जो प्रोसेस है MCC ने स्टार्ट कर दिया है, ठीक है, टेंथ जून से स्टार्ट कर दिया है और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जिनको रिफंड मिलना शुरू हो गया है, ठीक है। अभी सबको नहीं मिला है, धीरे धीरे MCC जो है सभी को रिफंड करेगा। बट अभी जो है आप लोग क्या कर सकते हैं, अपना बैंक अकाउंट चेक कर सकते हैं, जिस भी अकाउंट से आपने पे किया था आप चेक कर लीजिए, अगर आपका रिफंड आया तो ठीक है, अगर नहीं आया तो वेट कीजिए, ठीक है। अब ऐसे कैंडिडेट जिनको काफ़ी सारे स्टूडेंट है कि सर मेरा रिफंड कब आएगा, तो अभी आप वेट कीजिए। अभी क्या है, MCC राउंड वाइज जो है रिफ़ंड करता है पैसों को, ठीक है। तो आप लोग क्या कर सकते हैं, आप लोग वेट कीजिए, साथ ही अपना जो बैंक अकाउंट है आपने जिससे भी पेमेंट किया उसको चेक करते रहिए, आपका रिफंड ज़रूर से आ जाएगा। अभी MCC लिस्ट भी जारी करेगा जिन भी कैंडिडेट्स को सक्सेसफुली रिफंड हो गया और कितना अमाउंट रिफंड हुआ है वो सबकी एक लिस्ट आएगी कंप्लीट। जैसे ही कोई अपडेट आएगा वो मैं अपडेट कर दूंगा अपने टेलीग्राम के थ्रू, या फिर आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने जो है सिक्योरिटी मनी आपने जो है पे किया था किसी ई मित्र में या फिर साइबर कैफ़े में जाके, तो ऐसे कैंडिडेट्स को मैं कहना चाहूँगा कि अभी जब वो लिस्ट आएगी उसमें आप देख लीजिएगा आपका रोल नंबर है, अगर है तो फिर आप अपने संबंधित जो भी ई मित्र साइबर कैफ़े जहाँ से भी आपने पेमेंट किया था वहाँ पर जाइए, उनसे बात कीजिए कि मेरा रिफंड आया होगा, वो आपको पे कर देगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको कर लेनी है। साथ ही दूसरी चीज़, ऐसे कैंडिडेट जिनको अपने सिक्योरिटी मनी में कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है, मान लीजिए कोई अधूरा पेमेंट आया है, काफ़ी सारे स्टूडेंट की ये भी शिकायत रह सकती है कि सर मैंने अमाउंट जो पे किया था ज़्यादा था, मुझे रिफंड कम का मिला है, ऐसी कोई भी शिकायत हो तो यहाँ पर जो हेल्पलाइन वाला ईमेल आईडी दिया हुआ है वहाँ पर आप मेल कर सकते हैं। आप नोट कर लीजिए email ID finance at the rate life care H double L dot com. ये जो ईमेल आईडी है गाइस, यहाँ पर अपना जो भी क्वेरी है, आपकी कोई भी प्रॉब्लम है, वो आप यहाँ पर इनको मेल कर सकते हैं। अपना रोल नंबर, अपना नेम और जो है ये ज़रूर से मेंशन कीजिएगा मेल में, ताकि वो आपका जो है क्वेरी को पुटअप कर सके, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको कर लेनी है। साथ ही वेट कीजिए, अभी जो है टेन से लेकर ट्वेंटी जून तक यहाँ पर डेट दी गई है इस नोटिस में, उसके अकॉर्डिंग अब धीरे धीरे जो है सभी का रिफंड आ जाएगा। तो आप वेट कीजिए, इसका रिफंड नहीं आया कुछ नहीं करना, आपको वेट करना है, ठीक है। और चेक करते रहना है अपने अकाउंट को, ठीक है। और वो जैसे कोई अपडेट आएगा आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मैं आपको अपडेट करता रहूँगा। तो अभी के लिए बस ये अपडेट देना था। Thank you so much for watching, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।